Hello everyone, we are back to another video. आज हम लोग इस video में एक Advanced English Spoken Structure के बारे में बात करेंगे। जैसे कि हर तरफ डर का माहौल है, हर तरफ खून खराबे का माहौल है, हर तरफ चुनाव का माहौल है। इस तरह के sentence हम अपनी डेली कन्वर्जेशन में यूज़ करते रहते। जब भी किसी sentence में हम लोग को यूज़ करना होता है का माहौल है, उसके लिए हम लोग it is the ambience of का यूज़ करते हैं। It is the ambience of का मतलब होता है का माहौल है। अगर इसी sentence को हम लोग को पास्ट में ट्रांसलेट करना हो तो उसके लिए हम लोग इसकी जगह पे वॉज का यूज़ करते हैं। पास्ट में इस तरह के sentence जैसे बोलना हो हर तरफ डर का माहौल था, उसके लिए हम लोग इट वॉज द ambience का यूज़ करेंगे। चलिए इसका structure देख लेते हैं। सबसे पहले it is the ambience of plus noun plus other word. इस structure के कुछ एग्जाम्पल को देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है हर तरफ डर का माहौल है। It is the ambience of fear everywhere. It is the ambience of fear everywhere. अगर इसी sentence को हम लोग को पास्ट में बोलना होगा तो बोलेंगे it was the ambience of fear everywhere. Second example, हर तरफ खून खराबे का माहौल है। It is the ambience of bloodshed everywhere. It is the ambience of bloodshed everywhere. Third example, हर जगह धोखेबाजी का माहौल है। It is the ambience of fraud everywhere. It is the ambience of fraud everywhere. Fourth example, हर तरफ बेईमानी का माहौल है। It is the ambience of dishonesty everywhere. It is the ambience of dishonesty everywhere. Fifth example, हर तरफ शांति का माहौल है। It is the ambience of peace everywhere. It is the ambience of peace everywhere. Next, हर तरफ चुनाव का माहौल है। इसको आप लोग ट्रांसलेट कीजिए, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर video अच्छी लगी तो video को like कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.